देश का मतलब है 130 करोड मेरे देश वासी पूरी मानवजात के लिए भी 130 करोड देश वासीों के जिंदगी की रक्षा उनका कल्यां मानवता की रक्षा का भी कारण बनता है और इसलिए देश के लिए इस कठीन घड़ी में भारतिय जनता पार्टी के सभी कार्यकरताओं पर राष्ट सेवा और मानव सेवा का दायत्व और भी जादा बढ़ जाता है साथियों पार्टी के 40 वे स्थापना दिवस पर मैं आज आपको कुछ सुझाओं पर कार करने का आगर करना चाहता हूं वैसे भारतिय जनता पार्टी ने हमारे राष्टिय अद्यक जी नड़ाजी ने हमारी राष्टिय टीम ने जो एक खाका त्यार किया है मैं उसी को सिर्फ से दोहरा रहा हूं लेकिन मैं अपने तरीके से अपने शब्दों में दोहरा रहा हूं यह हम सब पार्टा के नाते मेरे लिए भी बंधन करता है और हम सब पार्टी के इस आगर को जरूर पालन करना है इन सुझावों में अंत्योदय की भावना भी है और सेवा का अटल संकल्प भी है मैं आज इस विशेश परिस्तिति में इन में से कुछ कारियों पर थोड़ा अधिक बल लेने के लिए आपसे आगर करूंगा साथियों मैं आपसे प्राथ्रा करूंगा इसे एक तरह से आप मेरे पांच आगर मान सकते हैं पंच आगर इसमें पहला आगरह है गरीबों को राशन के लिए अभीरत सेवा अभियान ऐसाने कुछ दिन करेंगे अपने खेत्रे में और भी जो छोटे मुटे सामाजिक संगठन काम करते हैं उनको भी एक धागे में पिरो करके सब को जरूरत मन को पहुंचे जरूरत मन को रहना जाए ये हमें सुनिश्चित करना है एक एक भाजब कारकरता ये पक्का कर लें कि हमारे आसपास एक भी गरीब भूका न रहे उसके पास परियाप्त भोजन हो साथियों आपको एक और बात ध्यान रखनी है कि किसी की मदद के लिए जाते समये फेश कवर जरूर पहने और मैं ये भी बताता हूँ कि ये कोई जरूरी नहीं है कि जो डॉक्टर्णों के लिए निर्धारित हैं जो नर्सिस के लिए निर्धारित हैं जो परामेलितर स्टाप के लिए आवशक हैं वैसे मार्स पहनना ही जरूरी है ऐसा नहीं है हर घर में किसी भी साधरन कपड़े से हम तयार करें और फेस कवर रख सकते हैं और मैं तो मानता हूं यह लगबग हमें आदत बनाने ही पड़ेगी इससे बतने के लिए हमारा फेस कवर हो तौलिया हो कुछ भी हो लेकि लगातार हो मेरा दूसरा आगर है कि अपने साथ ही आप पांच सान अन्य लोगों के लिए अपने घर में फेस कवर बना करके उनको गिप्ट दे सकते हैं उनका वित्रण कर सकते हैं साथ्यों इस मुश्किल समय में समाज को सेवाए दे रहे सभी लोगों का आभार करना उनके प्रती धन्यवाद व्यक्त करना उनको मनोबल बढ़ाना ये सिर्फ हमारा हिदाईत तो हैसा नहीं है समाज को भी इस काम के लिए मोबिलाइज करना शाहिए मेरा तीसरा आगरह है उसी संदर में कि धन्यवाद अभ्यान चलाने के लिए पार्टी की तरफ से हमें एक मोटा मोटा खाका दिया गया है कि पांच अलग अलग वर्ग है और हर घर से इन पांचों लोगों के लिए अलग अलग धन्यवाद पत्रा लेना चाहिए और यह धन्यवाद पत्रा ले करके हमें सामोई गुरुप से उनके सामने देना चाहिए और वो भी पोलिंग उत्वे करना चाहिए पहला वर्ग है आपके इलागे में जो भी नर्सस और डॉक्टर हो दूसरा सफाई कर्मचारी तीसरा पुलिस कर्मी चोथा बैंक और पोस्ट अफिस में काम कर रहे लोग पांचवा आवशक का सेवाओं में जूटे हुए सभी सरकारी मुलाजीम हमें सभी का आभार व्यक्त करना है इसके लिए आप अपने अपने बूथ में और जब पार्टी के 40 वा स्थापना दिन है तो इसको याद रखते हुए हर बूथ में चालिस गर इन पांच अलग-अलग प्रस्ताओं पर सिगनेचर करें पांच अलग-अलग सेट में धन्यवाद पत्र तयार हो और वो सारे धन्यवाद पत्र उसी पुलिंग मुथ में जो जो सम्मधित हो उन तक रूब-रू जाकर के दिया जाए साथियों कोरोना के खिलाब लड़ाई में मदद करने के लिए एक और काम में आपसे आगरे पुर्वक करना चाहूँगा यह लंबी लड़ाई के लिए बहुत अनिवार है हम जितना सफलता पूर्वक इस काम को करेंगे हम आने वाले दिनों में संक्रमन की स्थिती में काबू पाप आएंगे और वो है भारत सरकार ने एक आरोग्य सेतु एप विक्सित किया गया है हमने इस आरोग्य सेतु एप को डाउनलोड करने के लिए मेरा चौता आग्रह है कि जादा से जादा लोगों को जानकारी दे और कम से कम 40 लोगों के मोबाईल में यह एप आप इंस्टॉल करवाए ही और उसके अंदर उनकी जो जानकारी है वो डाल दी जाए तो आटोमेटिकली वैप से उनको बताए जाएगा कि अब आपको किस बिमारी की क्या स्थिती है आपको आगे की क्या सेवाओं की जरूत है आपको किस की मदर लेनी चाहिए आपको किन किन लोगों से बचके रहना चाहिए उनको पता चलेगा कि भी आपके पास यह सहज्जन कल आके गए थे वो संकट वाले हैं अगर उसके प हरेग के अहां इंस्टॉल भी करवाना है और उनसे भरवाना भी है एक और काम है इतनी बड़ी लड़ाई है आर्थी के वह सेवा बहुत महत्वपुन होती है हमने देखा है कि जब देश युद्ध के मोर्चे पर होता है तो हमारी मांता है बैने गहने देते ते सोना दे देती है गरिब भी गरिब अपना पाच पैसा दस पैसा बचाया हो तो देने के लिए भार आ जाता है यह हमने हर युद्ध के समय देखा है ये युद्ध मानवता के खिलाब है ये युद्ध से जरा भी कम नहीं है युद्ध के समय देश के लिए देश के नागरीकों के लिए जिस प्रकार से हम दान की एक बहुत बड़ी परंपरा खड़ी कर देते हैं इस समय भी लाखों लोग PM कैर्स फंड में दान कर रहे हैं लेकिन वो और बढ़ना चाहिए और इसलिए मेरा पांच्वां आगर है कि प्रतेग भा और बीजेपी के 40 साल निमित और 40 लोगों से भी PM कैर में फंड से योग करने के लिए प्रेरित करना है साथियों हम तो चरैवेती चरैवेती के मंत्र के लेकर के चले हुए लोग है हमने उस पर जी करके देखा है आज पाबंदी के कारण चरैवेती चरैवेती को हमने सीमित करना पड़ेगा अब इधर उधर जाने की जरूत नहीं है हमारे आंस पास दुख्यारों के बीच जाना उनके आंसु पहुंचना उनको मदद करना यह जरूर याद रखिये कि जब भी बहार निकले तो फेस कवर तो ह होना ही चाहिए मैं तो कहता हूँ गर में भी होना चाहिए और साथ साथ एक मंत्र आज पूरी दुनिया के लिए एक ही मंत्र है सोशल डिस्टंसिंग और अनुशासन का पुरा पालन करना मुझे उमीद है कि भारतिय जनता पार्टी का प्रतेख कार करता हूँ स्वयम की सुरुख्शा करते हुए अपने साथी देश वास्च्यों के भी सुरुख्शित बनाएगा अपने परिवार को भी सुरक्षित करेगा और ये राष्ट भी हमारा परिवार है उनको भी सुरक्षित करेगा इसी एक भाव को लेकर के हमें चलना है देश को विजयी वनाना है और इसी विश्वास के साथ भारतिय जन्ता पार्टी के इस थापना दिवस पर हमें यहां तक पहुंचाने वाले लक्षावधी कारकरताओं को, लक्षावधी परिवारों को, उनकी त्याग तपश्या को आदर पुर्वक नमन करते हुए, आईए, आपको भी मैं बहुत शु नवात करता हूं.